Hello friends, let's crack SSC and railway exam में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो का टॉपिक है भारत की प्रमुख झीलें। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और ये तीन टॉपिक हम कवर करा चुके हैं, ठीक है। इससे पहले हम प्रायद्वीपीय भारत की नदियां हमने कवर करा था और उत्तरी भारत की नदियां हम इसके बाद देखेंगे। इस वीडियो में देख रहे हैं भारत की प्रमुख झीलें, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। पीछे कई एग्जाम ऐसे हुए हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे पूछे हैं। अभी पीछे PCS का एग्जाम हुआ, उसमें भी इसका क्वेश्चन आया है। अभी पीछे UP PCS का जो एग्जाम हुआ था उसमें भी इससे क्वेश्चन आया था एक। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी। तो टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप अभी तक टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइए। देखिए, टेलीग्राम में जाकर आप सर्च कीजिए SSC engrave, तो इसे सर्च करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। इसमें जितनी भी इंपॉर्टेंट PDF होती हैं, इंपॉर्टेंट वीडियो के लिंक होते हैं, वो हम यहाँ पर अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। और दोस्तों, Unacademy पर यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बेनिफिट मिल जाते हैं। आपको डेली लाइव क्लास मिल जाती है। देखिए, यहाँ पर आपको डेली लाइव क्लास मिल जाती है, लाइव टेस्ट आपको मिल जाते हैं, पूरा कोर्स आपको एक कोर्स से कराया जाता है, पूरा सिलेबस आपको बताया जाता है पहले, फिर एक करके सभी टॉपिक आपको कंप्लीट कराए जाते हैं। अनलिमिटेड एक्सेस यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की है तो इसे भी डाउनलोड कर लीजिए। अपने प्ले स्टोर में जाकर सर्च कीजिए Unacademy लर्निंग एप्लीकेशन, ठीक है, ऐप, तो आप इसे भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद अपना आप गोल सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उसे सेलेक्ट कीजिए। जैसे कि आप SSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप SSC को सेलेक्ट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये कोर्स दिखाई देंगे। एक मंथ का सब्सक्रिप्शन है इसका 1200 रुपये का। तो अगर आप एक साल का लेना चाहते हैं तो ये आपको 6000 रुपये का पड़ता है। इसमें दोस्तों अगर आप SHAM code use करते हो तो यहाँ पर आपको 10% का discount मिलता है। डिस्काउंट के बाद ये फीस पड़ेगी आपको 5400 रुपये ओनली। तो देखिए, 5400 रुपये में आप एक साल तक इंडिया के टॉप एजुकेटर से Unacademy पर पढ़ सकते हो। तो बहुत ही अच्छा ऑफर है ये आपके लिए। इसके बाद दोस्तों, अगर आपका टारगेट थोड़ा लंबा है, 24 मंथ तक आप तैयारी करना चाहते हैं, 2 साल तक तैयारी करना चाहते हैं, तो आपकी फीस पड़ती है 7200 रुपये। इसमें दोस्तों अगर आप ये कोड यूज़ करते हो SHAM, इसे अप्लाई करने के बाद यहाँ भी आपको 10% का discount मिलेगा और डिस्काउंट के बाद ये फीस पड़ेगी आपको 6480 रुपये ओनली। तो देखिए कितने सस्ते प्राइस में आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का मौका मिल रहा है। तो ये Unacademy SSC champion league चल रही है, इसमें आप ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए। इससे आपको कई फ़ायदे हैं। एक तो आपको टेस्ट देने मिलेंगे, आपको प्रैक्टिस होगी, और इसमें आपको प्राइज़ और स्कॉलरशिप भी मिलेगी जो विनर होंगे, ठीक है। तो आप इसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ग्रुप स्टेज 1 होगा यहाँ पर 23 अक्टूबर को, और स्टेज 2 वाला होगा 24 अक्टूबर को, और फिनाले होगा 1 नवंबर को। तो इसे आप पार्टिसिपेट करिए। और देखिए यहाँ पर टेस्ट जो होगा वो किस तरीके से होगा मैं आपको बता देता हूँ। ग्रुप स्टेज 1 होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, तीनों ही ऑब्जेक्टिव होंगे। और जो पहला होगा स्टेज 1 वाला, ये 50 क्वेश्चन आएंगे इसमें, 30 मिनट में आपको 50 क्वेश्चन करने हैं। इसमें आएगी रीजनिंग और GA, ठीक है, निगेटिव मार्किंग भी होगी इसमें। और ग्रुप स्टेज सेकंड वाला भी, ये भी ऑब्जेक्टिव होगा और ये 50 क्वेश्चन इसमें भी आएंगे, 30 मिनट में आपको करने हैं। और ये मैथ और इंग्लिश आएगी इसमें, ठीक है।
मतलब जो चार सब्जेक्ट होते हैं तो वो दोनों भागों में बांट दिए हैं, दो स्टेज को कर दिए इसकी, ठीक है। इसके बाद इसमें निगेटिव मार्किंग इसमें भी होगी, तीनों में निगेटिव मार्किंग है। और इसके बाद होगा फिनाले, इसमें देखिए ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, इसमें 100 क्वेश्चन आएंगे, 60 मिनट में आपको करने हैं। रीजनिंग, जीए, मैथ और इंग्लिश चारों सब्जेक्ट आएंगे। तो देखिए कितना अच्छा आपको यहाँ पर बेनिफिट है। इसमें देखिए आपको प्रैक्टिस भी होगी और इसमें जो विनर होंगे उसे प्राइज और स्कॉलरशिप मिलेगी। तो देखिए प्राइज और स्कॉलरशिप का मैं आपको बता देता हूँ। देखिए आपको अमेजोन वाउचर मिलेंगे, इससे आप अमेजोन पर शॉपिंग कर सकते हैं, कुछ भी खरीद सकते हैं। तो ग्रुप स्टेज रैंक 1 वाले को 5000 रुपये मिलेंगे, मतलब ये अमेजोन वाउचर में मिलेंगे जिससे आप कुछ भी खरीद सकते हैं। और ग्रुप स्टेज रैंक 2 और 3 वाले को मिलेंगे 2500 रुपये और रैंक 4 और 5 वाले को मिलेंगे 1000 रुपये। और फिनाले में देखिए रैंक 1 वाले को मिलेंगे 10,000 रुपये, रैंक 2 और 3 वाले को 5000 रुपये मिलेंगे और 4 और 5 वाले को मिलेंगे 2000 रुपये। देखिए काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर बेनिफिट हो सकता है अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो आप इसमें पार्टिसिपेट कीजिए और ये अमेजोन वाउचर जीतिए, ठीक है। तो चलिए हम टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। देखिए इस वीडियो का टॉपिक था भारत की प्रमुख झीलें। ये देखिए नया वाला मैप है जिसमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख अलग हुआ है। तो हम शुरू करते हैं जम्मू कश्मीर से। देखिए इससे पहले मैं एक झील के बारे में आपको बता देता हूँ। लद्दाख में एक झील है पेंगोंग झील, ये चाइना और भारत के बीच में है, बॉर्डर पर है, इसमें विवाद भी होता रहता है। अभी पीछे जो मुठभेड़ हुई थी वो इसी झील के किनारे पर हुई थी, तो आप इसे भी याद रखिए, पेंगोंग झील चाइना और भारत के बॉर्डर पर है, ठीक है। इसके बाद देखिए जम्मू कश्मीर में देखते हैं हम। जम्मू कश्मीर में ये झीलें हैं, देखिए यहाँ पर मैंने ये लिख दी हैं। देखिए जम्मू कश्मीर में ये झील है डल झील, वुलर झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील, नागिन और बेरीनाग झील। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट झीलें हैं। देखिए झीलों से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये पूछ सकते हैं कि ये झील किस राज्य में है, या फिर ये पूछ सकते हैं कि ये झील किस नदी पर है, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। और सबसे बड़ी झील कौन सी है, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है, सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए ये झील है जम्मू कश्मीर में। तो देखिए मैं इसके बारे में आपको बता देता हूँ। डल झील, डल झील देखिए जम्मू कश्मीर की राजधानी है श्रीनगर, तो ये श्रीनगर में है डल झील, इसे श्रीनगर का गहना भी कहते हैं, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। अब बात करता हूँ वुलर झील की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भारत में ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है वुलर झील, और ये एक गोखुर झील है। गोखुर झील क्या होती है, देखिए मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। अगर कोई नदी इस तरीके से घूमती हुई बहती है, मान लीजिए यहाँ से कोई ये नदी बह रही है और इस तरीके से घूम कर बहती है, और ये वाला जो हिस्सा है एक टाइम पे इतना पास आ जाता है, इस तरीके से इतना पास आ जाता है कि ये घूमकर ना बहकर ये सीधी बहने लगती है। तो यहाँ पर एक झील का निर्माण होता है, ये एक झील का निर्माण होता है, इसे कहते हैं हम गोखुर झील। तो ये इसी तरीके की झील है। ये झेलम नदी के किनारे पर है, मतलब झेलम नदी से इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। तो आप इसे याद रखिए और बाकी ये याद रखिए कि ये झील कहाँ पर है, ये सब झील है जम्मू कश्मीर में। इसके बाद देखते हैं हिमाचल प्रदेश में।
देखिए दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में आपको दो झीलें याद रखनी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एक तो आपको ये याद रखना है, रेणुका झील भी हिमाचल प्रदेश में है और गोविंद सागर झील भी। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध का निर्माण के कारण इस झील का निर्माण हुआ है। कृत्रिम झील है ये, सबसे बड़ी कृत्रिम झील। कृत्रिम झील किसे कहते हैं? कृत्रिम झील मतलब मानव निर्मित झील होती है ये। तो सतलज नदी पर भाखड़ा नांगल बांध के निर्माण के कारण इस झील का निर्माण हुआ है। मैं यहाँ लिख देता हूँ, देखिए भाखड़ा नांगल बांध। तो ये भी याद रखिए, ये किस नदी पर है भाखड़ा नांगल बांध? सतलज नदी पर, सतलज नदी पर, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, यहाँ से कई क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पर है? सतलज नदी पर है। और सतलज नदी पर ही गोविंद सागर झील है, जो कि भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड में ये झीलें हैं। अगर आप तो इनके बारे में वैसे भी आप जानते होंगे, नैनीताल के आसपास की झील आपने सुनी होंगी, भीमताल, नैनीताल, सात ताल, खुरपा ताल, देवताल, रूपकुंड झील। तो ये सब कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में है। यहाँ पर देखिए, इसमें आपको एक बात और याद रखनी है, रूपकुंड झील जो है ये उत्तराखंड के चमोली जिले में है और इसे हम रहस्यमय झील भी कहते हैं। ये रहस्यमय झील के नाम से भी जानी जाती है, ठीक है। तो रूपकुंड झील रहस्यमय झील के नाम से जानी जाती है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगला देखते हैं दोस्तों, अब बात करते हैं हम राजस्थान की। तो राजस्थान में ये इंपॉर्टेंट झीलें हैं, सांबर झील, पुष्कर झील, नक्की, डिडवाना, फतेह सागर और ढेबर झील। तो ये इंपॉर्टेंट झीलें हैं राजस्थान में। सबसे इंपॉर्टेंट है सांबर झील। देखिए सांबर झील जो है पूरे भारत की सबसे खारे पानी की झील है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। कहाँ पर है ये? राजस्थान में। इसके अलावा ये सब झील राजस्थान में ही है, पुष्कर, नक्की, डिडवाना, फतेह सागर, ढेबर झील, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद देखते हैं हम उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश में ये आपको याद रखनी है गोविंद वल्लभ पंत झील, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ये कहाँ पर है? देखिए उत्तर प्रदेश में सोनभद्र जिला है ये, तो यहाँ पर है ये झील गोविंद वल्लभ पंत झील। किस नदी पर है ये? ये रिहंद नदी पर है। रिहंद नदी पर रिहंद बांध बनाया गया था, जिस कारण इसका निर्माण हुआ था। रिहंद नदी सोन नदी की सहायक नदी है और सोन नदी गंगा नदी की सहायक नदी है। तो ये सब आपको याद रखना है। तो गोविंद वल्लभ पंत झील कहाँ पर है? रिहंद नदी पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिए इसे। अगला देखते हैं, इसके बाद हम महाराष्ट्र में चलते हैं। तो महाराष्ट्र में देखिए आपको ये दो झील याद रखनी है, लोनार झील और पोवई झील। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये महाराष्ट्र में है। देखिए लोनार झील, दोस्तों लोनार झील का निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ था। पहले कभी उल्का पिंड गिरा था जिसके कारण इसका निर्माण हुआ था। तो ये आपको याद रखना है कि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी झील ऐसी है जिसका निर्माण उल्का पिंड के गिरने से हुआ था। तो किसका निर्माण हुआ था? लोनार झील के। और ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, ठीक है। इसके बाद देखते हैं दोस्तों हम केरल में। तो केरल में ये तीन झीलें हैं जो आपको याद रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पेरियार झील, अष्टमुदी और बेमनाड झील। तो इसमें देखिए जो पेरियार झील है ये यहाँ पर अंदर है थोड़ी सी, केरल में यहाँ पर है लगभग ये, और बाकी जो दोनों झीलें हैं ये इसके किनारे पर हैं। तो पेरियार झील जो है, अब देखिए जो समुद्र के किनारे पर झील होती है उसे हम लैगून झील भी कहते हैं, मतलब जिसका इसके पानी का कुछ हिस्सा समुद्र को टच करता है। तो ये दोनों झील लैगून झील है और पेरियार झील जो है ये लैगून झील नहीं है। इनके अलावा एक चिल्का झील है, लैगून झील है वो भी, जिसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊंगा, ये उड़ीसा में है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पेरियार झील, अष्टमुदी और बेमनाड झील ये कहाँ पर है? केरल में है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद दोस्तों हम आंध्र प्रदेश की झीलों को देखते हैं। तो देखिए आंध्र प्रदेश में ये दो झीलें हैं, कोलेरू झील और पुलिकट झील। तो ये देखिए यहाँ पर कृष्णा और गोदावरी के बीच में ये कोलेरू झील है, इन दोनों के डेल्टाओं के बीच में ये कोलेरी झील है, ये भी आपको याद रखना है। और पुलिकट झील ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। पुलिकट झील का 80% हिस्सा तो आंध्र प्रदेश में जाता है और 20% हिस्सा तमिलनाडु में आता है, तो ये आपको ठीक से याद रखना है। ये पुलिकट झील एक ऐसी झील है जो दोनों राज्यों में है, 80% आंध्र प्रदेश में है और 20% तमिलनाडु में है। इसके बाद हम तेलंगाना में चलते हैं। तो तेलंगाना में ये झील आपको याद रखनी है, हुसैन सागर और निजाम सागर, ये कहाँ पर है? तेलंगाना में। इसमें तो आप इतना ही याद रखिए कि ये झील कहाँ पर है, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं उड़ीसा में। उड़ीसा में एक झील है, बहुत इंपॉर्टेंट झील है, चिल्का झील। देखिए ये भारत की सबसे बड़ी झील है और ये एक लैगून झील है, तो हम ये भी कह सकते हैं भारत की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? चिल्का झील। ये खारी पानी की झील भी है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था जो समुद्र के किनारे पर झील होती है उसे हम लैगून झील कहते हैं, जिसका कुछ पानी का हिस्सा समुद्र को टच करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। खारे पानी की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? चिल्का झील। इसके बाद चलते हैं हम मणिपुर में। मणिपुर में एक झील है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लोकटक झील। इसे हम तैरते पानी की झील भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इस पर देखिए वनस्पति और मिट्टी के द्वीप बन जाते हैं जो पानी की सतह पर तैरते रहते हैं। और इस पर राष्ट्रीय उद्यान भी है, क्योंकि यहाँ पर इसके पानी की सतह पर एक तरीके से द्वीप बनकर, वनस्पति के द्वीप बनकर वो तैरते रहते हैं, इधर से उधर वो पहुँचते रहते हैं। आप देखना इसके बारे में नेट में सर्च करके इसकी वीडियो देखना आप, किस टाइप की झील है ये। तो हम इसे तैरते पानी की झील कहते हैं। यहाँ से कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे बिल्कुल ठीक से आप याद रखिए। कहाँ पर है ये लोकटक झील? मणिपुर में है, ठीक है। इसके बाद देखिए सिक्किम में चलते हैं। सिक्किम में एक झील है चोलामू झील। दोस्तों ये झील बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भारत के सबसे ऊंचाई पर स्थित है चोलामू झील। ये आपको याद रखना है, क्वेश्चन आ सकता है कि निम्नलिखित में से भारत की सबसे ऊंचाई पर, ऊंची स्थान पर स्थित झील कौन सी है? चोलामू झील। ये कहाँ पर है? सिक्किम में। सिक्किम को आपको पता होगा, देखिए नेपाल और भूटान के बीच में जो भारत का राज्य है ये सिक्किम है, इससे ऊपर चीन है, ठीक है।
अब इसके बाद देखते हैं दोस्तों, तमिलनाडु मैंने बाद में रखा है। ये तमिलनाडु में ये तीन झीलें हैं जो आपको याद रखनी है। ये कहाँ पर हैं? तमिलनाडु में, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर देखिए ये झील है चैम्बरम बक्कम, कोडाई कनाल और कालीवली। इस तरीके से आप ये जो भी प्रोनाउंसिएशन है आप अपने हिसाब से पढ़िए, और बिल्कुल आपको बस ये याद रखने से मतलब है कि ये कहाँ पर है, तमिलनाडु में। यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट झील मैंने आपको बताई थी जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। दोस्तों मैं आपको थोड़ा लैगून और गोखुर झील के बारे में बता देता हूँ। देखिए ये एक लैगून झील है, ये आप फोटो देख रहे हैं एक झील का, ये एक लैगून झील है। यहाँ पर ये एक सागर है और ये है एक झील। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप, ये थोड़ा सा टच है एक दूसरे से, मतलब अगर झील समुद्र के बिल्कुल किनारे पर होती है और उसका पानी थोड़ा सा समुद्र से टच रहता है तो वो एक लैगून झील होती है। जैसे कि भारत में चिल्का झील है उड़ीसा में, जो कि भारत की सबसे बड़ी झील है, मैंने अभी आपको बताया था। और उसके बाद केरल में दो झील हैं, बेवनाद और अष्टमुदी। तो ये झीलें समुद्र के किनारे पर हैं और ये एक लैगून झीलें हैं। देखिए लैगून झीलें हैं, ठीक है। इसके बाद मैं आपको गोखुर झील के बारे में बताता हूँ। गोखुर झील क्या होता है, देखिए ये मैंने आपको अच्छे से समझाने के लिए एक फ़ोटो लिया है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर कोई नदी इस तरीके से बहती हुई हल्के हल्के घूमना शुरू कर देती है, यहाँ पर आप देख रहे हैं, तो इस तरीके से अगर ये थोड़ा ज़्यादा घूमना शुरू कर देती है तो एक टाइम ऐसा आता है कि यहाँ पर ये एक दूसरे को टच कर देती है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर इस वाले फ़ोटो में, यहाँ पर ये मिल गई है, मतलब सीधी बहने लगी है। और एक टाइम ये आता है ये केवल सीधी ही बहती है और ये अपना जो पुराना रास्ता है इसे छोड़ देती है। तो पुराने वाले रास्ते की जगह इस तरीके से एक झील का निर्माण होता है। ये होती है दोस्तों गोखुर झील, ठीक है। तो ये भी आप याद रखिए। तो वुलर झील भारत में ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक है। और ये इस आकार की है, आप गूगल मैप में देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक झील है लोकटक झील, ये मणिपुर में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये झील है और इसमें आप देख रहे हैं कि पानी में तैरते हुए द्वीप भी हैं। जैसे कि ये एक द्वीप है जिस पर एक घर भी बना हुआ है। तो इस तरीके से ऐसे द्वीप पानी में तैरते रहते हैं इसमें, इसलिए हम इसे तैरती झील भी कहते हैं। तो यहाँ पर वनस्पति और मिट्टी से द्वीप बन जाते हैं जो कि पानी के ऊपर तैरते हैं। और इस तरीके से 2017 में एक स्कूल का निर्माण भी हुआ था यहाँ पर, प्राइमरी स्कूल का। तो भारत का ये पहला प्राइमरी स्कूल था जो कि झील के अंदर तैरते हुए द्वीप पर था। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। और दोस्तों इस पर एक नेशनल पार्क भी है, इसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। ये भी आपको याद रखना है, ये कहाँ पर है, मणिपुर में लोकटक झील पर। इसके बाद दोस्तों एक झील और है पेंगोंग झील, जो अभी पीछे काफ़ी चर्चा में रही थी। ये झील दोस्तों मैं आपको गूगल मैप में दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए दोस्तों ये हमारा भारत है और भारत में हम चलते हैं लद्दाख में। लद्दाख में देखिए दोस्तों ये पूर्वी लद्दाख है।
यहाँ पर आपको एक झील दिखाई दे रही होगी, काफ़ी लंबी झील है दोस्तों। ये झील है 134 किलोमीटर लंबी झील है ये पेंगोंग झील। यहाँ पर लिख भी रहा देखिए दोस्तों, आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक ये 134 किलोमीटर लंबी झील है, जिसका लगभग 45 किलोमीटर हिस्सा तो भारत में आता है और 90 किलोमीटर हिस्सा इसका चीन में जाता है। तो ये काफ़ी विवादित एरिया है और पीछे भारत और चीन के बीच यहाँ पर मुठभेड़ भी हुई थी, जो कि बाद में सुलझा ली गई थी। तो आगे आने वाले एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसे भी आप याद रखिए। कहाँ पर है पेंगोंग झील? पूर्वी लद्दाख में, ठीक है। तो चलिए फिर इसके बाद हम टेस्ट देखते हैं। इसके बाद देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट और ले लीजिए, टेस्ट हम उसके बाद करेंगे। ये देखिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने यहाँ पर लिख दी है एक ही पेज पर, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पर देखिए सबसे पहले बुलर झील है, ये मैंने आपको बताया था भारत के ताज़े पानी की सबसे बड़ी झील है ये। और ये एक गोखुर झील है। गोखुर झील मैंने आपको बताया था किस तरीके की होती है। इस तरीके से अगर कोई नदी बहती है यहाँ पर, कभी कभी ये इतना घूम जाती है कि यहाँ पर ये सीधी बहने लगती है, तो यहाँ पर एक झील का निर्माण होता है जिसे हम गोखुर झील कहते हैं, ठीक है। इसके बाद रूपकुंड झील ये उत्तराखंड में है, रहस्यमय झील कहते हैं इसे। इसके बाद सांवर झील भारत के सबसे खारे पानी की झील है। और देखिए यहाँ पर बेमनाड झील, ये भारत के सबसे लंबी झील है, ये कहाँ पर बताई थी मैंने आपको, केरल में। इसके बाद पुलीकट, पुलीकट का 80% हिस्सा आंध्र प्रदेश में जाता है और 20% तमिलनाडु में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिए आप। अष्टमुदी ये कहाँ पर है? इसका आकार 8 भुजाओं का है, इसलिए हम इसे अष्टमुदी भी कहते हैं, तो ये भी आप याद रखिए। तो ये भी केरल में है, ये भी याद रखिए, ठीक है। अब लोकटक झील ये कहाँ पर है? मणिपुर में है, इसे तैरती झील भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि यहाँ पर वनस्पति और मिट्टी द्वीप का निर्माण करती हैं जो पानी के ऊपर तैरती रहती हैं। इसके बाद देखिए चोलामू झील, ये सिक्किम में है, भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित है ये वाली झील, कहाँ पर? सिक्किम में। गोविंद सागर झील, ये भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है, ठीक है। ये कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में सतलज नदी पर। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हम टेस्ट की ओर बढ़ते हैं। देखिए ये टेस्ट है, यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो क्या कहते हैं झीलों के अध्ययन को? ऑप्शन ए लिम्नोलॉजी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, लोकटक है एक, तो ये मैंने झीलों की वीडियो बनाई है तो ये तो आपको पता ही है क्या है ये, मैंने आपको बताया इसमें, ठीक है। तो लोकटक क्या है? एक झील है। इसके बाद देखते हैं तीसरा क्वेश्चन है, लोकटक झील जिस पर जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया था किस राज्य में स्थित है? तो मैंने अभी आपको बताया था ये लोकटक झील कहाँ पर है दोस्तों, ये है मणिपुर में, ऑप्शन बी। इसे तैरते पानी की झील भी कहते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चौथा क्वेश्चन है दोस्तों, बेबनाथ झील है, ये कहाँ पर है दोस्तों? केरल में। मैंने आपको बताया था केरल में 3 झील हैं जो आपको याद रखनी है, बेमनाद, अष्टमुदी और पेरियार झील। ये तीनों आपको याद रखनी है, कहाँ पर है? केरल में है। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक लैगून झील नहीं है? तो दोस्तों मैंने आपको बताया था लैगून झील किसे कहते हैं, जो समुद्र के बराबर में होती है, बिल्कुल समुद्र को टच करती है, उसे कहते हैं हम लैगून झील। तो बताइए दोस्तों, मैंने आपको बताया था केरल में एक झील है पेरियार, जो केरल में थोड़ी अंदर की साइड में है, मतलब समुद्र को टच नहीं करती है।
बाकी झील देखिए यहाँ पर ये सब समुद्र को टच करती हैं। जो तीनों लैगून झील है, एक झील पेरियार एक ऐसी है जो लैगून झील नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका सही है। छठा क्वेश्चन देखते हैं, चिल्का झील कहाँ स्थित है? तो ये कहाँ पर है दोस्तों? ये उड़ीसा में है। उड़ीसा में कौन सा तट है? देखिए भारत का नक्शा कुछ ऐसा बनता है नीचे से, दक्षिणी भारत का हिस्सा, तो यहाँ पर उड़ीसा में है, ये यहाँ पर चिल्का झील है। देखिए यहाँ पर एक नदी है कृष्णा river, इससे ऊपर को जो पूरा तट है इसे हम कहते हैं उत्तरी सरकार तट, इससे नीचे को कहते हैं कोरोमंडल। और यहाँ पर देखिए ये है मालाबार और इससे ऊपर है यहाँ पर कोंकण तट। तो ये सब आपको याद रखना है। और यहाँ पर ये गुजरात के तट को काठियावाड़ तट कहते हैं। इसकी अलग हम एक सेपरेट वीडियो भी बना देंगे। तो ये कहाँ पर है देखिए, ऑप्शन डी उत्तरी सरकार तट। ये सरकार, ये जो तट है ये है उत्तरी सरकार तट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सातवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी झील और राज्य सम्मिलित हैं? देखिए इसमें बताना है कौन सी झील किस राज्य में है, तो कौन सा सही है ये बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए ही इसका ठीक है, लोकटक मणिपुर में है। मैंने आपको बताया था लोकटक झील एक तैरते पानी की झील है, इसे तैरते पानी की झील भी कहते हैं क्योंकि इसके ऊपर वनस्पतियों के द्वीप तैरते रहते हैं। तो ये कहाँ पर है? मणिपुर में। इसके बाद देखते हैं आठवां क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था पुलिकट झील जो है इसका 80% हिस्सा आंध्र प्रदेश में है और 20% हिस्सा इसका तमिलनाडु में है। ये आपको याद रखना है कौन सी झील है, पुलिकट झील, ठीक है। इसके बाद नवा क्वेश्चन है, निम्न में से किसको रहस्यमय झील कहा जाता है? तो उत्तराखंड के चमोली जिले में एक झील है रूपकुंड झील, इसे हम रहस्यमय झील भी कहते हैं, याद रखिए इसे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, 10वां क्वेश्चन है, लोनार झील कहाँ पर है? तो ये बताइए कहाँ पर है लोनार झील? ये महाराष्ट्र में है। उल्कापिंड के गिरने से इसका निर्माण हुआ था, आप ठीक से याद रखिए लोनार झील, ठीक है। 11वां क्वेश्चन है, भारत की सबसे मीठे पानी की झील कौन सी है? तो देखिए चार ऑप्शन आपके सामने है, बताइए इसका सही आंसर क्या है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वुलर झील, ये मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। इसके बाद देखते हैं 12वां क्वेश्चन, भारत की सबसे खारे पानी की झील कौन सी है? तो ये है दोस्तों सांभर झील, ये कहाँ पर है? राजस्थान में है। इसके बाद देखिए दो क्वेश्चन हैं जिनके जवाब आपको देने हैं, इन दोनों के आंसर आपको देने हैं कमेंट करके, जल्दी से आप इनका आंसर दीजिए। 13वां क्वेश्चन है, भारत में सबसे ऊंचाई पर स्थित झील है, कौन सी झील है बताइए। और 14वां क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है, मतलब कृत्रिम झील कौन सी है। तो ये भी मैंने आपको वीडियो में बताया है, अगर आपने वीडियो बिल्कुल ठीक से देखी है तो दोनों के आंसर आप बहुत आसानी से दे सकते हैं।
तो जल्दी से आप इनके आंसर दीजिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। तो चलिए फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.